जिन मनोहर लाल खट्टर के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाइक पर घूमा करते थे, उन्हें भरे मंच पर चलता कर दिया। जी हां, बेचारे खट्टर मुंह ताकते रह गए, नमस्कार करते रह गए, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पलटकर तक नहीं देखा। और तो और गजब तो तब हो गया जब अपने भाषण के दौरान पीएम मोदी ने खट्टर का नाम तक नहीं लिया। इसके बाद मनोहर लाल खट्टर को यह समझ में आ गया कि जैसे उन्होंने amitshah से पंगा लिया है, ऐसे हालातों में तगड़ा एक्शन होने वाला है। इसीलिए स्थिति को संभालने के लिए खट्टर पीएम मोदी के पड़ोस में जो कुर्सी खाली थी उस पर जाकर बैठ गए। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भड़के हैं और भयंकर गुस्से में दिखाई दिए हैं और ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। तो फिलहाल हिसार की रैली में क्या हुआ, क्यों हुआ, पीएम मोदी क्यों गुस्से में आए और मनोहर लाल खट्टर क्यों हड़बड़ाए और मंच छोड़कर चले गए, उस पर भी आएंगे, आपको एक एक करके बताएंगे, तस्वीरों के साथ चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले शुरुआत इस रैली से करते हैं जो कि हरियाणा के हिसार में हुई। तो पहले ही बवाल हो गया। अगर हिसार की बात की जाए तो हिसार में मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कमल गुप्ता को चुनावी मैदान में उतारा गया है। रामनिवास कांग्रेस की तरफ से हैं और सावित्री जिंदल निर्दलीय चुनाव लड़ने की तैयारी में हैं। लेकिन यहां पर पेच है। आपको बता दें, ये जो सावित्री जिंदल हैं ये भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के तौर पर काम कर रही हैं। ये वही सावित्री जिंदल हैं जिन्होंने 2024 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। सिर्फ इन्होंने इस्तीफा नहीं दिया था, इनके बेटे नवीन जिंदल ने भी इस्तीफा दे दिया था। अब नवीन जिंदल तो कुरुक्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर सांसद बन चुके हैं, लेकिन सावित्री जिंदल ने अपने पत्ते तब नहीं खोले, अब खोले हैं। सावित्री जिंदल ने हरियाणा के हिसार से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। ऐसे में आप समझ सकते हैं, अगर वो चाहती तो भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकती थी, लेकिन वो निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं। अब क्यों निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं, इसका खेल खुल गया है। आपको बता दें कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरियाणा के हिसार में रैली करने के लिए पहुंचे हैं तो जो कमल गुप्ता हैं, जिन्हें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रत्याशी बनाया गया है, उनकी फोटो को पोस्टर पर नहीं लगाया गया, बल्कि नवीन जिंदल की फोटो को पोस्टर पर लगाया गया है। नवीन जिंदल वही सांसद हैं bjp के जिनकी मां सावित्री जिंदल हिसार से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं। अब ये निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं या फिर कि bjp की बी टीम के तौर पर चुनाव लड़ रही हैं, आप समझ सकते हैं। हिसार की अगर बात की जाए तो हिसार भारतीय जनता पार्टी के लिए नाक का सवाल बन चुका है। हिसार एक हाई प्रोफाइल सीट है, इसे किसी भी कीमत पर bjp हारना नहीं चाहती है, इसीलिए खेला अपने चरम पर चल रहा है।
फिलहाल मैं आपको बता दूं, अगर लोकसभा चुनाव 2024 की बात की जाए तो यहां पर भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से हारी। हिसार में मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस के जो जयप्रकाश हैं वो जीत गए और जो रणजीत चौटाला हैं, जो कि bjp के वरिष्ठ नेता हैं, हरियाणा का जाना माना चेहरा है, वो हार गए। तो तब तो कांग्रेस वर्सेस bjp में कांग्रेस ने बाजी मार ली थी और अब यहीं पर विधानसभा चुनाव होने वाला है। अगर हरियाणा की बात की जाए तो हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के चुनावों में, लोकसभा चुनावों में दसों में से 10 सीट जीती थी। अब यहां पर भारतीय जनता पार्टी 5 सीटें हार चुकी है, कांग्रेस के पास 5 सीटें हैं। ऐसे में bjp किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहती है। एक एक सीट के लिए कैसे ताकत लगाई जा रही है, कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रचार में उतरे हैं और अब तो अपने जो दुश्मन बन चुके हैं खट्टर को भी मंच पर बुला लिया है। आपको मैं तस्वीरें दिखाती हूं, क्योंकि ये तस्वीरें जब से निकलकर सामने आई हैं उसके बाद से समझ में आ रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खट्टर के खिलाफ कितना बड़ा एक्शन लेने की तैयारी में हैं। तो मंच पर क्या हुआ जब खट्टर और मोदी एक साथ आ गए, तस्वीरें आप अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरियाणा के हिसार में रैली करने के लिए पहुंचते हैं तो खट्टर के नमस्कार को, अभिवादन को स्वीकार तक नहीं करते। वहां पर जितने भी नेता मौजूद होते हैं, पीएम मोदी रुककर कभी 10 सेकेंड, कहीं 5 सेकेंड, कहीं किसी की पीठ थपथपाते हैं, लेकिन खट्टर को पलटकर तक नहीं देखते हैं। और तो और गजब तो तब हो गया जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने भाषण की शुरुआत करते हैं और उसमें मनोहर लाल खट्टर का नाम तक नहीं लेते। अमूमन ये होता है कि जब भी कोई नेता कहीं पर किसी रैली या फिर की जनसभा को संबोधित कर रहा होता है तो अपने भाषण की शुरुआत में जितने भी नेता मंच पर मौजूद होते हैं उनका नाम लेते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर खट्टर का नाम लेने से इतना बचते हुए दिखाई दिए कि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, डायरेक्ट अपने भाषण की शुरुआत की है। इसके बाद खट्टर को इतना तो समझ में आ गया कि पीएम मोदी नाराज हैं, इसीलिए जैसे ही मुख्यमंत्री nayabsinghsaini अपना भाषण देने के लिए गए, खट्टर भागे भागे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पड़ोस में बैठ गए। आप तस्वीरें देख सकते हैं, जब पड़ोस में जाकर बैठे हैं और पीएम मोदी से बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं तो पीएम मोदी उनकी तरफ पलट कर भी नहीं देखते हैं, दूसरी तरफ देखते रहते हैं और कितने गुस्से में हैं, कितने नाराज हैं, पीएम मोदी के चेहरे के हाव भाव से आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो फिलहाल खट्टर को यहां पर इतना तो समझ में आ गया कि आखिर मंच पर क्या चल रहा है और मंच पर कैसे उनकी लाइव फजीहत की जा रही है। अब ऐसे हालातों में मनोहर लाल खट्टर भाग खड़े हुए हैं। जी हां, बिल्कुल ठीक सुना आपने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना भाषण दे रहे थे और मनोहर लाल खट्टर मंच से उठकर चले गए। ऐसा पहली बार हुआ है कि देश का प्रधानमंत्री अपनी ही पार्टी की रैली में मंच से भाषण दे रहा, दे रहा हो और वहीं का जो पूर्व मुख्यमंत्री है वो वहां से उठकर चला जाए। उसके बाद पीएम मोदी कितना हड़बड़ा गए हैं, वीडियो देखें।
हमारे सभी उम्मीदवारों से मेरा आग्रह है, जरा आगे आ जाएं। आप सबके आशीर्वाद उनको मिले, ये प्रार्थना करने के लिए मैं आया हूं।
तो आप वीडियो में देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सारे नेताओं की तरफ जब देखते हैं और कहते हैं कि आप आशीर्वाद लेने के लिए आगे आ जाइए, तब उनको पता चलता है कि वहां पर मनोहर लाल खट्टर मौजूद ही नहीं है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं जो मनोहर लाल खट्टर पहले पीएम मोदी के पड़ोस में बैठे थे, उनके भाषण के दौरान मंच से गायब हो गए हैं। पीएम मोदी भी आते हैं और वहां पर अपना हाथ उठाते हैं सारे नेताओं के साथ में, लेकिन इस तस्वीर में मनोहर लाल खट्टर गायब हो चुके हैं। मनोहर लाल खट्टर ने खेला कर दिया है। अब मनोहर लाल खट्टर ने जो पीएम मोदी से डायरेक्ट पंगा लिया है, अब इस पर क्या एक्शन होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल हरियाणा के हिसार के मंच पर जो कुछ भी हुआ है वो अपने आप में साफ संदेश दे रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब किसी का नमस्कार स्वीकार नहीं करते हैं तो ये कोई अपने आप में छोटी बात नहीं होती है। पहले वसुंधरा राजे के साथ भी यही किया था। राजस्थान विधानसभा चुनाव में आपको याद होगा कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वसुंधरा राजे एक मंच पर आए तो पीएम मोदी ने वसुंधरा राजे के नमस्कार को स्वीकार नहीं किया, उनकी तरफ पलट कर नहीं देखा। खबरें भी निकलकर सामने आई। खबर में आप देख सकते हैं कि वसुंधरा प्रणाम करने आई तो पलट कर चले गए मोदी। तो मोदी जिससे पलट कर चले जाते हैं उस पर एक्शन होता है। वसुंधरा राजे पर एक्शन हो चुका है और अब खट्टर की बारी है, क्योंकि मनोहर लाल खट्टर ने जैसे पंगा लिया है बीजेपी आला कमान से, आप जानते हैं। पहले तो गृह मंत्री अमित शाह का फोटो ही पोस्टर से गायब कर दिया, उसके बाद गृह मंत्री अमित शाह की नाराजगी के बावजूद जेजेपी के विधायकों को भारतीय जनता पार्टी में शामिल करवा लिया और अब तो गजब ये हो गया है कि मनोहर लाल खट्टर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण के दौरान हरियाणा की हिसार रैली को छोड़ दिया है। तो ये है हरियाणा के हिसार का लाइव अपडेट, जहां एक तरफ राहुल गांधी जो बगावती तेवर अपना रहे हैं उनको एक मंच पर लेकर आ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली में ही गजब खेल हो गया है। अब ये रुझान है तो हरियाणा में क्या होने वाला है आप समझ सकते हैं। फिलहाल हरियाणा के हिसार की इस रैली पर और हरियाणा की 90 विधानसभा सीटों पर आपको क्या लगता है बीजेपी वर्सेस कांग्रेस में कौन बाजी मारेगा? इस सवाल के जवाब में आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।